नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो में बात करेंगे Atal Tunnel के बारे में। इसकी जो Strategic इंपॉर्टेंस है इसकी थोड़ी हिस्ट्री जानने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर रिसेंटली न्यूज़ में क्यों है ये। और मैं बता दूं कि इसको rohtang tunnel भी बोला जाता है क्योंकि ये rohtang pass के थ्रू पास होता है, लेकिन हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के नाम पर इसका नाम रखा गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है। StudyIQ लाए आपके लिए स्मार्ट कोर्स है जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहां पर न्यूज में देख सकते हो कि PM Modi to inaugurate Atal tunnel in Rohtang next month. तो क्या होने वाला है कि लेट सितंबर में, अगले महीने के आखिरी में यहां पर ये फिनिशिंग टच इस पूरे टनल पर दिया जा रहा है और ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी इसको इनॉग्रेट करने वाले हैं, इसीलिए ये आपका न्यूज़ में चल रहा है। क्या था बेसिकली कि Mai 2020 में ही ये कंप्लीट हो जाना था, लेकिन हम सबको पता है कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की वजह से कई सारी चीज़ों में डिले करना पड़ा है और इसकी वजह से यहाँ पर भी कुछ महीने का डिले आया था। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो लंबाई है इस टनल की, ये है करीब नाइन किलोमीटर लॉन्ग। और आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आ सकता है कि ये कौन से रेंज में आता है, ये जो टनल बनाया गया है कौन से रेंज में आता है, तो ये आप याद रखिएगा पीर पंजाल रेंज। मैं आपको मैप में दिखाता हूं, यहां पर आप देखोगे आपको कई सारे रेंजेस देखने को मिल रहे होंगे। सबसे पहला है नॉर्थ टू साउथ और साउथ टू नॉर्थ, आपको पता होना चाहिए ये सभी रेंजेस। काराकोरम पास या काराकोरम रेंज आप यहां पर इसको कह सकते हो। फिर आता है आपका लद्दाख रेंज, फिर आता है जास्कर रेंज। याद रखिएगा ये जो तीनों रेंजेस हैं ये हिमालय का पार्ट नहीं है, इसको ट्रांस हिमालयन रेंजेस भी कह, कहते हैं क्योंकि ये हिमालय बनने के पहले हुआ था, तो ये आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो हिमालय का रेंजेस है वो है आपका पीर पंजाल रेंज, धौलाधर रेंज। तो यहां पर जो पीर पंजाल रेंज आप देख रहे हो, यहीं पर आपको जो Atal Tunnel है वो देखने को मिलेगा। एक इंपॉर्टेंट चीज और मैं बता दूं कि पूरे विश्व भर में जितने भी हाईवे टनल हैं दस हजार फीट के ऊंचाई पर, उसमें सबसे लॉन्गेस्ट ये टनल होने वाला है जो कि है आपका नाइन किलोमीटर लंबा। अब यहां पर हम थोड़ा सा इसके हिस्ट्री के बारे में भी जान लेते हैं, कब से ये स्टार्ट हुआ प्रोजेक्ट। और आप देख सकते हो कि सबसे पहली बार इसके बारे में स्टडी किया गया था 1990 में। और आप देखिए हमारे देश में कितना जल्दी काम होता है, विद इन 14 ईयर्स, जस्ट 14 साल, 14 साल क्या होते हैं, 14 साल में ही यहाँ पर जियोलॉजिकल रिपोर्ट आ गया और बता दिया गया कि जी हाँ हम इसमें काम कर सकते हैं। और फाइनली आप देख सकते हो 2005 में कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के द्वारा अप्रूवल दे दी जाती है। फिर 2006 में डिजाइन और स्पेसिफिकेशन रिपोर्ट आता है और फाइनली 2007 में जाकर टेंडर जारी कर दिया जाता है। और विद इन थ्री इयर्स आप देख सकते हो इसका जो फाउंडेशन स्टोन है ये भी लगाया जाता है। और यहां पर इसका जो शेड्यूल था कंप्लीट होने का वो था आपका 2015, जी हाँ 2015 में ही कंप्लीट हो जाना था, लेकिन आपको पता ही हमारे देश में काफ़ी सारे अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लम्स होते हैं, उसकी वजह से ये भी डिले हो गया और फाइनली 2020 में जाकर ये कंप्लीट हो रहा है। ओरिजिनली जब इसको डिज़ाइन किया गया था तो बताया गया था कि करीब 8.8 किलोमीटर ये लंबा होने वाला है, लेकिन जीपीएस के थ्रू यहाँ पर जो रीडिंग ली गई उसमें ये पाया गया कि 9 किलोमीटर लंबा ये टनल है आपका। अब ये जो टनल बनाया गया दोस्तों, मैं बताऊं कि इतना आसान नहीं था। ये यहाँ पर जो लोगों ने काम किया है इसको बनाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट आया है। स्पेशली क्या था कि जो टनल पास होना था उसके ऊपर से यहाँ पर सेरी नुला, यहाँ से बहुत तेजी से वाटर फ्लो हो रहा था, जिसकी वजह से कंस्ट्रक्शन में प्रॉब्लम आ रही थी। आप देख सकते हो sheer volume of water prevented construction for several month, कई कई महीने लग जाते थे यहाँ पर सिर्फ जो वाटर का फ्लो है उसको प्रिवेंट करने में। और यहाँ पर कई जगह आपको सॉफ्ट रॉक, हार्ड रॉक, तो रॉक का स्ट्रक्चर भी काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था, जिसकी वजह से इंजीनियर्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी। अब मैं आता हूं कि यहां पर इसका एडवांटेज क्या होने वाला है, हम क्यों इस टनल को बनाए हैं, ये आपके लिए जानना सबसे ज़्यादा जरूरी है। तो सबसे पहली चीज याद रखना कि यहां पर जो मनाली से लेह का रास्ता है वो आपका 46 किलोमीटर रिड्यूस हो जाएगा। अब देखिएगा ये आपको नंबर कोई बहुत ज़्यादा नहीं दिख रहा होगा, आप सोच रहे होगे 46 किलोमीटर ही तो है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं आया, लेकिन मैं आपको अच्छे से अब दिखाता हूं। देखिए ये रहा आपका यहाँ पर मनाली, ठीक है, और लेह आपको पता ही है कि लद्दाख का पार्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हो लेह है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, मनाली से चलकर यहाँ पर लेह जाया जाता था, ठीक है। तो इसमें जो डिस्टेंस है वो 46 किलोमीटर रेड्यूस होगा। तो ये कैसे होगा, आप यहाँ पर राइट साइड के डायग्राम पर देखिए। अब क्या है, मनाली के जस्ट ऊपर थोड़ा सा जाओगे तो यहीं पर आपको rohtang pass मिलेगा, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने बड़े मैप में लगा दिया है, यहाँ पर मनाली है, इसके जस्ट थोड़ा सा आपको ऊपर जाना है और आप देख सकते हो ये है आपका rohtang pass. ये वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये काफ़ी ज़्यादा जो कर्व वाले रोड्स हैं, ये rohtang pass है। अब ये जो rohtang pass है, जिन्होंने भी ट्रैवल किया होगा आप देखे होंगे, अक्सर बाइकर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्पॉट होता है, वो लोग अक्सर एडवेंचरस करने जाते हैं, यहाँ से ट्रैवल करते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा टफ टेरेन है और ये आपका बंद भी हो जाता है विंटर के टाइम। तो ये क्या होता है, इसकी वजह से यहाँ पर जाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या किया गया है, जब आप मनाली से आ रहे हो तो यहाँ पर एक छोटा सा जो रोड है आपका कट करके एक उसके पैरेलली यहाँ पर rohtang tunnel बनाया गया है, ठीक है। तो एक तरह से ये जो आपका rohtang pass है इसको बाईपास कर देगा ये वाला टनल। तो इसकी वजह से यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जो मनाली और लेह का रास्ता है उसमें बहुत ज़्यादा आसानी आ जाएगी। और rohtang pass आप याद रखिएगा ये जो बनाया गया है ये करीब 13,000 के फीट पर बनाया गया है। इसके अलावा भी मैं बता दूं कि यहाँ पर क्या है कि ये मनाली वैली है और उसके जस्ट राइट साइड में आप देखोगे यहाँ पर आपको लाहौल और स्पीति वैली भी मिलेगा। तो इन दोनों में भी डिस्टेंस क्या था, करीब 4-5 घंटे भी लग जाते थे जाने में, सिर्फ मतलब बहुत ही पास है, लेकिन क्योंकि ये टेरेन इतना ज़्यादा टफ था जिसकी वजह से 4-5 घंटे लग जाते थे। लेकिन अब यहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है कि विद इन टेन मिनट्स आप पहुंच पाओगे, specially because of this tunnel. आपको जस्ट ये टनल क्रॉस करना है और आप लाहौल और स्पीति वाला जो वैली है वहां पर आ जाएंगे। तो यहां पर दो चीज हमने देखा, एक तो है आपका जो लोग हैं रेसिडेंट्स हैं लाहौल और स्पीति के, और क्या होता था कि स्पीति वाले जो लोग हैं उनको छह महीना कट ऑफ हो जाते थे दे, बाकी देश के साथ, क्योंकि यहां पर विंटर के समय जो था स्नोफॉल की वजह से, हैवी स्नोफॉल की, की वजह से रोड यहां पर ब्लॉक्स हो जाती थी, जिसकी वजह से यहां पर टोटली पूरी तरह से वो ब्लॉक हो जाते थे।
अब वो ऐसा नहीं करना पड़ेगा। तो एक तो बेनिफिट ये हुआ। दूसरा, जो हमारे लद्दाख में ट्रूप्स हैं, स्टेशन हैं, बहुत सारे हमारे जवान हैं, उनके लिए ऑल वेदर कनेक्टिविटी रोड मिल जाएगी। लेकिन ध्यान रखना, यहां पर मैंने लिखा है the tunnel will will provide almost all weather connectivity. यहां पर मैंने ऑलमोस्ट इसलिए लिखा है क्योंकि अभी भी क्या है ना कि यहां से मनाली से लेह जाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल आ सकती है, क्योंकि यहां पर आप देखिए कि मनाली से ये रहा आपका मनाली, यहाँ से ले जाने में आपको कई सारे पासेस मिलेंगे। तो यहाँ पर हमने टनल तो बना लिया है rohtang pass में, लेकिन अभी भी तीन जगह ऐसे जगह है जहाँ पर विंटर के टाइम बहुत ज़्यादा बर्फबारी होती है, जिसकी वजह से रोड ब्लॉक हो जाते हैं। तो यहाँ पर क्या करना होगा, अगर हमें पूरी तरह से ऑल वेदर कनेक्टिविटी पूरे आ, साल भर में कभी भी हम ट्रैवल कर पाएँ, इसके लिए हमें ये तीन जगह पर भी टनल बनाने होंगे। तो एक है आपका बारालाचाला पास जो कि सोलह हज़ार फीट पर है, यहाँ पर तेरह किलोमीटर के टनल बनानी होंगी। सोलह हज़ार किलोमीटर पर एक और पास है आपका लचुंगला पास, यहाँ पर भी 14 किलोमीटर की टनल बनानी होगी। और 17,000 फीट पर एक और पास है टांगलंगला पास, ठीक है, तो ये भी यहाँ पर 7 किलोमीटर की टनल बनानी होगी। आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप नॉर्थ टू साउथ और साउथ टू नॉर्थ आप इसको याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, स्पेशली बिकॉज यहाँ पर ये वाला टनल इनॉग्रेट होने वाला है। अब यहाँ पर जाने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स भी बता देता हूँ इस पर्टिकुलर टनल के। अब क्या होता है कि टनल में जाने से पहले इसके दोनों एंड पर क्या है कि कई सारे रिवर्स वगैरह हैं जहां पर ब्रिजेस की सुविधा उतनी अच्छे से नहीं थी, तो प्रॉपर ब्रिजेस यहां पर अच्छे से बनाए गए हैं ताकि टनल पर अच्छा अच्छे से पहुंचा जा सके। और इसके अलावा भी क्या है, स्नो गैलरीज बनाई गई हैं। स्नो गैलरीज क्या होता है कि जब आप टनल पर जाओगे उसके पहले टनल तो आपका ढका हुआ है तो स्नो की प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन यहाँ पर क्या है, इसको वहां तक पहुंचने से पहले क्या है, रास्ते में भी बहुत सारी बर्फबारी होती है, तो इसके लिए यहाँ पर स्नो गैलरीज एक तरह का शेडेड होता है जिसकी वजह से स्नो जो है वो प्रिवेंट करता है यहाँ पर ब्लॉक करने के। तो ये भी फैसिलिटीज यहाँ पर लगाई गई हैं। टनल के अंदर ही आपको एक एक स्केप, इमरजेंसी स्केप टनल मिलेगा, मतलब ये जो पूरा टनल है उसके बीच बीच में आपको यहाँ पर इमरजेंसी वाले टनल भी मिलेंगे, क्या ताकि अगर बाई चांस, ठीक है, इमरजेंसी में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है और आप निकल नहीं पाते हो, एग्जिट नहीं कर पाते हो, तो स्केप टनल, इमरजेंसी टनल के थ्रू आप यहाँ पर निकल सकते हैं। तो ये भी किया गया। इसके अलावा आपको हर 150 किलोमीटर में इस टनल के अंदर टेलीफोन की सुविधा होगी, हर 60 किलोमीटर पर यहाँ पर फायर हाइड्रेंट लगाए गए हैं, इमरजेंसी एग्जिट हर 500 मीटर पर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग भी लगाया गया है हर किलोमीटर पर, और यहाँ पर सीसीटीवी कैमराज हर 250 मीटर्स पर लगाए गए हैं। तो आई होप दोस्तों ये जो वाला वीडियो था यहाँ पर आपको पसंद आया होगा। प्लस साथ में यहाँ पर 80 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से आप ट्रैवल कर सकते हो। ऐसा माना जा रहा है करीब 1500 ट्रक्स और 3000 कार जो हैं पर डे यहाँ पर एक्सपेक्टेड हैं यूज करने के लिए। तो इसकी जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बता दी हैं। अगर आप उनसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप उनसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए। यहाँ पर मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.